Hello students, welcome to our YouTube channel. तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जितने भी एमपी व्यापम के पैरामेडिकल के एग्ज़ाम हुए थे, जिनका रिज़ल्ट 2 जनवरी को डिक्लेयर कर दिया गया था, उससे रिलेटेड यहाँ पर न्यूज़ हम डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया गया है पैरामेडिकल के 1261 पदों पर भर्ती के बाद अटके नियुक्ति पत्र। तो यहाँ पर जो है पहले जो व्यापम के द्वारा एग्ज़ाम लिए गए थे उसमें 1261 पदों पर जो है अलग अलग पोस्ट पर यहाँ पर वैकेंसी रिलीज़ की गई थी। इसका रिज़ल्ट जो है 2 जनवरी को डिक्लेयर कर दिया गया था। अभी तक जो है बच्चों को नियुक्ति पत्र जो है वो नहीं दिए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पदों के नाम सहायक पशु चिकित्सा क्षेत्र अधिकारी, पुरुष staff nurse, male nurse, pharmacist technician, compounder staff nurse, nurse pharmacist technician, nurse सहायक टेक्नीशियन, इतने सारे जो अलग अलग पोस्ट के लिए एग्ज़ाम लिए गए थे उसका जो रिज़ल्ट है वो भी डिक्लेयर हो चुका है, लेकिन अभी तक जो है बच्चों को ज्वाइनिंग नहीं दी गई है। बच्चे परेशान हो रहे हैं, उससे रिलेटेड यहाँ पर एक न्यूज़ निकल के आया, आप देख सकते हैं दिया गया है। प्रशासनिक घालमेल के कारण विभिन्न विभागों के लिए 1263 पैरामेडिकल स्टाफ की भर्ती होने के बाद भी नियुक्ति नहीं हो पा रही है। इसकी वजह है कि नियुक्ति पत्रों का वितरण नहीं हो पाना। नतीजों में चयनित होने वाले अभ्यर्थी अपने अपने मुख्यालयों के चक्कर काट रहे हैं ताकि उनको नियुक्ति पत्र मिल जाए। दरअसल युवाओं को सरकारी नौकरी देने के तहत एक लाख पदों पर भर्ती हो रही है। इसके तहत स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा, आयुष, जेल और पैरामेडिकल कॉलेज कॉलेजों के लिए 1263 पदों पर पैरामेडिकल स्टाफ की भर्ती नवंबर 2022 से दिसंबर 2022 के प्रथम सप्ताह तक चली थी। इसमें male nurse, pharmacist, lab technician, सहायक पशु चिकित्सा अधिकारी, यूनानी compounder, AYUSH compounder, pathology technician, lab सहायक और ड्रेसर आदि का चयन शामिल है। सिलेक्शन के बाद रिजल्ट 2 जनवरी 2023 को जारी कर दिया गया था। नहीं हो सका 20 जनवरी को नियुक्ति पत्र वितरण। तो यहाँ पर जो है पहले 20 जनवरी को सभी स्टूडेंट्स को नियुक्ति पत्र जो है वितरित होना था, लेकिन अभी तक जो है स्टूडेंट्स को नियुक्ति पत्र नहीं दिए गए हैं। स्टूडेंट्स जो है काफ़ी परेशान हो रहे हैं उसके लिए। यहाँ पर देख सकते हैं सामान्य प्रशासन विभाग की अपर सचिव शैल बाला मार्टिन ने 4 जनवरी 2023 को समस्त विभागों को भेजे पत्र में कहा कि चयनित अभ्यर्थियों के नियुक्ति पत्र 20 जनवरी को वितरित किए जाएंगे। ऐसे में चयनित अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट्स आदि को क्रॉस वेरीफाई करके नियुक्ति पत्र तैयार कर लें। तब समस्त विभाग प्रमुखों के में आनन फानन में नियुक्ति पत्र तैयार करने के साथ ही अभ्यर्थियों को किसी भी तरह बुलाकर डॉक्यूमेंट क्रॉस वेरीफाई किए गए। यहाँ पर जो है बच्चों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो चुका है, लेकिन अभी तक जो है नियुक्ति पत्र नहीं दिए गए हैं बच्चों को।
हालांकि बिना किसी कारण 20 जनवरी को होने वाला नियुक्ति प्रमाण पत्र वितरण कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया है। तब से ही चयनित अभ्यर्थी अपने अपने विभागों के चक्कर काट रहे हैं। तो यहाँ पर हमारे हमारे पास भी जो है मैसेज आ रहे हैं बच्चों के कि बच्चों को ज्वाइनिंग नहीं मिली है अभी तक। सारी प्रोसेस हो चुकी है, रिजल्ट भी डिक्लेयर हो चुका है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी करवा लिया गया है, लेकिन बच्चों को जो है यहाँ पर ज्वाइनिंग लेटर अभी भी नहीं दिया गया है, जिसके कारण बच्चे बहुत परेशान हो रहे हैं। और यहाँ जो है MPPEB के द्वारा फिर से स्टाफ नर्स की वैकेंसी रिलीज़ कर दी गई है। यहाँ पर पुरानी जो वैकेंसी रिलीज़ हुई थी अभी तक उसकी ज्वाइनिंग का कुछ अता पता नहीं है और यहाँ पर फिर से जो है वैकेंसी रिलीज़ कर दी गई है। यहाँ पर देख सकते हैं दिया गया है अभी भी तय नहीं कब वितरित होंगे नियुक्ति पत्र। इस बारे में जीए में जीएडी की अपर सचिव शैलबाला मार्टिन का कहना है कि 20 जनवरी को नियुक्ति पत्र वितरण के लिए पत्र जारी करने के बाद ही कार्य विभाजन हो गया था। अब अपर सचिव गिरीश मिश्रा यह जानकारी संभाल रहे हैं तो वही बता पाएंगे। वहीं अपर सचिव मिश्रा का कहना है कि उनको कार्य विभाजन के बाद अभी जिम्मेदारी मिली है, लेकिन नियुक्ति पत्र वितरण संबंधित मामले की जानकारी नहीं है, नस्ती दिखाकर ही बता सकेंगे। तो यहाँ पर जो है सभी एक दूसरे के ऊपर जो है बात टाल रहे हैं, ज्वाइनिंग नहीं दी जा रही है। पैरामेडिकल के जो 1261 पदों पर जिन बच्चों की भर्ती हुई है वो कंटिन्यूसली परेशान हो रहे हैं और व्यापम के द्वारा जो है फिर से वैकेंसी रिलीज़ कर दी गई है। पुरानी वैकेंसी की ज्वाइनिंग अभी तक दी नहीं जा रही है। रिलेटेड जो न्यूज़ निकल के आई थी उसे हमने डिस्कस किया है। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.